हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मैगी चीज़ कटलेट की रेसिपी और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए देख लेते हैं आज की रेसिपी। और इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा बोल ले लिया है और इसमें हम डाल लेते हैं। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ मैगी। तो ये मैगी मैंने पहले से बना के रखी है और ठंडी हो गई है। तो दो छोटे पैकेट मैगी लिया था मैंने, जिसे मैंने बना लिया है। कुछ भी नहीं, जैसे नॉर्मल मैगी बनाते हैं उसी तरीके से बनाया है। और इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, तो आधा कप के करीब है। एक कप यहाँ पर मैं डाल रही हूँ पत्ते वाली गोभी, तो ये इसमें डाल लेते हैं बारीक कटी हुई। तो सभी को मैंने चॉप किया है, आप बहुत ही बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। साथ में डालेंगे हरा धनिया और एक मीडियम साइज़ का प्याज। तो यहाँ पर आप और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर, स्वीट कॉर्न वगैरह। तो ये मैंने प्याज भी चॉप करके ही लिए हैं। साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा है और दो से तीन हरी मिर्च है, इसे मैंने एक साथ ही चॉप कर लिया था, ये इसमें डाल दिया है मैंने। इसके साथ इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप के करीब मैदा और एक चौथाई कप भी इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर, ताकि बाइंडिंग आ जाए इसमें हमारी। कुछ मसाले, तो मसालों में यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर, साथ में यहाँ पर डाल देंगे आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। सभी मसाले यहाँ पर आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने डाल दिया है नमक और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो पहले हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे, उसके बाद इसमें हम चीज़ ऐड करेंगे। तो पहले पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे, बिना पानी के ही इसे मिक्स करना है। यहाँ पर मैंने सभी चीज़ों को मिला लिया है। मिलाने के बाद इसमें डालेंगे चीज़। तो यहाँ पर मेरे पास ये डाइस चीज़ है, तो ये इसमें डाल रही हूँ मैं। आप चाहे तो यहाँ पर मोज़रेला चीज़, प्रोसेस चीज़ या फिर कोई भी चीज़ डाल सकते हैं, या फिर इसे बिना चीज़ के भी कटलेट तैयार कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद ये देखिए हमारा यहाँ पर मिक्सचर तैयार हो गया है। मिक्स करने के बाद हाथों पे थोड़ा तेल लगाएंगे और कटलेट जितने भी बड़े या छोटे बनाना चाहते हैं उसके अनुसार यहाँ पर मिक्सचर लेंगे और इसे पहले राउंड शेप देंगे, उसके बाद हल्का सा प्रेस करके कटलेट का शेप दे देंगे। आप चाहें तो इसे बिल्कुल राउंड शेप में भी रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप इसके कटलेट जैसे ही शेप बनाएं। तो इस तरीके से शेप भी रख सकते हैं आप। मैंने यहाँ पर इसे हल्का सा प्रेस कर दिया है। चाहे तो आप इसे स्क्वायर, ट्रायंगल, जो भी मनपसंद आप शेप देना चाहें यहाँ पर इसे दे सकते हैं। और इसे हम इसी तरीके से पूरे मिक्सचर से हम ये सारे बना लेंगे कटलेट। तो ये हम दूसरा बना लेते हैं। ये देखिए, अगर हाथों में चिपक रहा है तो हाथों पे तेल लगा लें। और इसी तरीके से हमें एक कटलेट तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ कटलेट बना लिए हैं। पूरे मिक्सचर से इसी तरीके से कटलेट तैयार करेंगे और इसके बाद हम इस कटलेट को रखेंगे फ्रिज में आधे घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद इसके ऊपर हम कोटिंग करेंगे। तो मैं इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। इन कटलेट को रखे हुए आधा घंटा हो गया है और ये कटलेट हमारे बहुत अच्छे से सेट हो चुके हैं। पहले ये काफ़ी सॉफ्ट थे, छूने से ही टूट जा रहे थे, लेकिन अब ये देखिए फ्रिज में रखने से थोड़े से हार्ड से हो गए हैं, हल्के से। अब इसके बाद हम इसकी करेंगे कोटिंग। कोटिंग करने के लिए यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप के करीब मैदा ले लिया है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और नमक डालने के बाद इसमें हम पानी डालकर इसका एक बहुत ही थिक सा घोल तैयार करेंगे। पहले इसमें मैंने ये नमक डाल दिया है, इसके बाद पानी डाल के इसे मिला लेते हैं।
और ये जो हम घोल तैयार कर रहे हैं, इसमें हम थोड़ा थोड़ा ही पानी का यूज़ करेंगे, एकदम से बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। उसके बाद इसका टेक्सचर हम ऐसा रखेंगे कि जब हम इसमें कटलेट डालें तो एक अच्छी सी कोटिंग आ जाए इसके ऊपर। बहुत पतला नहीं रहना चाहिए क्योंकि इसमें हमने चीज़ डाला है, अगर कोटिंग नहीं आएगी तो चीज़ मेल्ट हो जाएगी फ्राई करते समय ही। तो ये देखिए इस तरीके का टेक्सचर होना चाहिए इस घोल का। इसके बाद कटलेट को क्रिस्पी बनाने के लिए इसके ऊपर हम करेंगे कॉर्नफ्लेक्स की कोटिंग। और ये देखिए मैंने कॉर्नफ्लेक्स ले लिया है, तो दो कप के करीब यहाँ पर मैं कॉर्नफ्लेक्स ले रही हूँ और इसे दरदरा सा पीस लेंगे। मैंने दूसरा कप भी ले लिया है और इसे मैं पीस कर तैयार कर लेती हूँ। कॉर्नफ्लेक्स को यहाँ पर मैंने दरदरा सा पीस लिया है और इसे निकालेंगे एक प्लेट में। तो कोटिंग के लिए भी हमारी ये कॉर्नफ्लेक्स का मिक्सचर तैयार हो गया, जिससे कि हमारे कटलेट बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। और अब यहाँ पर सारी चीज़ें तैयार हो चुकी हैं, कटलेट भी हमारे फ्रिज में रखने से तैयार हो गए हैं। इसके बाद हमने जो ये घोल तैयार किया है, इसमें एक एक करके हम कटलेट डालेंगे, डिप करेंगे और इसके बाद हम इस पर कॉर्नफ्लेक्स की कोटिंग करते जाएँगे। तो इस तरीके से इसे डिप करना है एक एक करके और इसे हम फोर्क पे उठा लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा बैटर है, घोल है, वो निकल जाए। तो ये मैंने फोर्क पे रख लिया है। इसके बाद हम इसमें कॉर्नफ्लेक्स की कोटिंग कर लेंगे। तो सभी कटलेट इसी तरीके से कोटिंग करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने कोटिंग करने के लिए कॉर्नफ्लेक्स लिया है, आप चाहें तो यहाँ पर ब्रेड क्रम्स ले सकते हैं या फिर पोहे को भी ग्राइंड करके यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास है वो ले सकते हैं। तो ये देखिए कोटिंग भी हो गई है। इसी तरीके से सभी कटलेट मैं तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने इसे बना लिया है, तो इसी तरीके से सब तैयार कर लेंगे और इसे मैं आधे घंटे के लिए दोबारा से फ्रिज में रख रही हूँ। तो ये देखिए हमारी जो ये कटलेट है बहुत अच्छे से सेट हो गया, तो ऊपर की कोटिंग भी अब निकल नहीं रही है, पहले बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थी, अब ठीक हो गई है। तो अब इसे करेंगे शैलो फ्राई। शैलो फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें मैंने तेल डाल दिया है। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो कम तेल में भी बहुत अच्छे से फ्राई हो जाता है। तो इस तरीके से इसे गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखते हुए फ्राई कर लेंगे और इसे फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। दो मिनट में एक साइड से, दो मिनट में एक साइड से बहुत ही आराम से ये फ्राई हो जाते हैं। तो ये एक पैन में जितने कटलेट आ सके मैंने उतने यहाँ पर डाल दिए हैं और जब ये एक तरफ से फ्राई हो जाएँगे तो इस तरीके से इसे हम पलट लेंगे। तो देखिए इसमें जो हमने कोटिंग की है बहुत ज़्यादा नहीं निकल रही है। अगर हम इसे बिना फ्रिज में रखे हुए फ्राई करते तो इसकी कोटिंग निकल सकती थी। तो ये हमारे कटलेट दोनों तरफ से अच्छे फ्राई हो गए हैं। तो इसी तरीके से सभी कटलेट को फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे ये चीज़ कटलेट बन के तैयार है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से, कभी भी बनाइए, चाहे तो फेस्टिवल में बनाइए या फिर नॉर्मल डेज़ में भी बनाइए। चाय के टाइम पर बना सकते हैं, नाश्ते में बना सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और अच्छा लगने पर फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए।
और अब देख लेते हैं शाम की चाय का दूसरा नाश्ता, जिसे कि बिना गैस जलाए मैं बनाने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं।
आज मैं आपके साथ Evening snacks की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने छोटा सा प्याज लिया है, एक छोटा टमाटर लिया है जिसके मैंने सीड्स हटा दिए हैं। साथ में मैंने थोड़ी सी यहाँ पर धनिया के पत्ते ले लिए हैं और सभी को मैंने बारीक कट किया है। और इसके साथ ही यहाँ पर मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। तो आप स्वाद के अनुसार चिली फ्लेक्स ले सकते हैं। तो इसी प्लेट में मैं ये चिली फ्लेक्स डाल देती हूँ।
तो यहाँ पर मैंने ये एक चौथाई चम्मच के करीब इसमें चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं। इसके साथ ही यहाँ पर डाल देंगे इसमें ऑरिगेनो। तो एक चौथाई चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर ऑरिगेनो डाल दिया है। इसके साथ ही इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। तो जितना यहाँ पर प्याज टमाटर है उसके अनुसार यहाँ पर हम नमक डालेंगे और उसके बाद सभी चीज़ों को हम मिला लेंगे। और यहाँ पर मैंने प्याज टमाटर का ये मिक्सचर बनाकर तैयार कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ ये स्लाइस वाली चीज़ और इसे हम कट करेंगे। तो यहाँ पर मैं इस स्लाइस वाली चीज़ को नौ टुकड़ों में कट करूँगी। तो छोटे छोटे पीसेस बना लेंगे इसके। ये देखिए इस तरीके के। यहाँ पर मैंने इस तरीके के छोटे छोटे इसके पीसेस बनाकर तैयार कर लिए हैं। और इसके साथ ही यहाँ पर मैंने लिए हैं ये मोनाको बिस्किट्स। आप यहाँ पर कोई भी नमकीन वाले बिस्किट ले सकते हैं, जो भी नमक के फ्लेवर में होगी वो बिस्किट यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद ये जो हमने छोटे छोटे चीज़ स्लाइस कट करके रखे हुए हैं, सभी बिस्किट के ऊपर लगा देने हैं। तो इसके ऊपर हम लगाते जाएँगे इस तरीके से। तो मैं सभी पर इस तरीके से लगाकर तैयार कर लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने सभी बिस्किट पे ये चीज़ स्लाइस लगाकर तैयार कर लिया है। उसके बाद हम लगा लेंगे ये टमाटर प्याज वाला मिक्सचर। तो सभी पे हम थोड़ा थोड़ा इस तरीके से रख देंगे। तो इस तरीके से मैं सभी पे लगा लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने सभी पे ये टमाटर प्याज का मिक्सचर जो हमने तैयार किया था वो लगा लिया है। बहुत ही सुंदर से दिख रहे हैं हमारे ये बिस्किट सारे। उसके ऊपर हम इस लगाएँगे थोड़े से आलू भुजिया। अगर आपके पास नमकीन सेब है तो वो लगा सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा आलू भुजिया डाल देंगे इसके ऊपर। और ये हमारा बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता तैयार हो चुका है। तो इस नाश्ते को हमने बिना पकाए बनाया है। इस तरीके से नाश्ता शाम की चाय के साथ ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही मज़ेदार है ये खाने में और फटाफट तैयार भी हो जाता है। हमें गैस चलाने की भी ज़रूरत नहीं है इसे बनाने के लिए। तो ज़रूर ट्राई करें और अच्छा लगने पर फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। मेरे साथ कमेंट करके शेयर करें कि रेसिपी आपको कैसी लगी।